Okay so welcome to channel one second this is trade आज अपन निफ्टी के पहले डेली एनालिसिस करेंगे एंड then कुछ Stocks देखेंगे जो कि इंटरडे पर्पस पे होंगे। सो अपन ने कल क्लियरली बात की थी कि निफ्टी को अपन अगर अठारह पाँच सौ पचास से छः सौ के आसपास कहीं भी मार्केट थोड़ा सा रजिस्ट होता हुआ मिलता है तो अपन पाँच मिनट कैंडल पे जो कि इस प्रकार की होगी, इस पर अपन सेल करने का सिनेरियो देखेंगे। तो अपन क्लियरली इस तरीके की कैंडल दो बार मिली होंगी मार्केट में, अब अपन ट्रैक करेंगे, आप देख लेना। तो अब क्लियरली कल का प्लान जो होगा अठारह छः सौ बीस के ऊपर ही अपन अठारह छः सौ बीस के ऊपर, अठारह छः सौ बीस के ऊपर ही अपन प्राइस एक्शन के साथ बाई करेंगे। और अगर फ्लैट खुल के मार्केट नीचे आता है, अठारह पाँच सौ बीस के नीचे आता है तो पहला टारगेट बनेगा अठारह चार सौ साठ से लेकर चार सौ पचास। फ्लैट खुल के अगर नीचे आता है अठारह चार सौ साठ से अठारह चार सौ, अठारह पाँच सौ बीस के नीचे, अठारह पाँच सौ बीस के नीचे तो अठारह चार सौ साठ एंड then अठारह चार सौ पचास तक मार्केट आ सकता है इंटरडे में। एंड then उसके बाद मार्केट सपोर्ट मिल जाएगा अठारह चार सौ चालीस के आसपास। एंड then अगर उसके नीचे अगर मार्केट थोड़ी देर ट्रैवल करता है तो अठारह तीन सौ अस्सी से लेके अठारह तीन सौ सत्तर तक मार्केट आ सकता है, जो कि मार्केट को मेजर सपोर्ट मिल जाएगा। भाई अठारह तीन सौ पचास के आसपास मार्केट का मेजर सपोर्ट अपन मान के चलेंगे। ओके, सो ये तो सिनेरियो हो गया इंटरडे पर्पज़ से। और बाई करना है अपन को अठारह छः सौ बीस के ऊपर, लेकिन सेल अपन थोड़ा सा अभी कर सकते हैं क्योंकि मार्केट में थोड़ा सा अभी दिख रहा है कि अभी मार्केट थोड़ा सा होल्ड कर सकता है या फिर थोड़ा सा, मैंने ये भी कहा था कि मार्केट अभी थोड़ा थोड़ा टाइम पास भी कर सकता है, कंसोलिडेशन बेसिस पर मार्केट रह सकता है, बिकॉज मार्केट अब अपने ऑल टाइम हाई पे तो थोड़ा सा रजिस्ट कर सकता है। लेकिन अगर अठारह छः सौ बीस के ऊपर प्राइस एक्शन बना के निकलता है तो अपन को बाई भी करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि अपन यही सोचते रहे नीचे आएगा नीचे आएगा नीचे नहीं आया तो अपन निकल जाए सारी डेली। तो अपन को ये चीज़ भी देखनी है कि अगर मार्केट नीचे नहीं आता है तो अपन अठारह छः सौ बीस के ऊपर कोई भी प्राइस एक्शन होगा तो अपन वेट करेंगे एंड then बाई करेंगे। और नीचे के लिए अपना सीधा है कि अठारह पाँच सौ बीस के नीचे अठारह चार सौ साठ से लेकर चार सौ पचास और उसके नीचे अठारह तीन सौ अस्सी से लेकर तीन सौ पचास तक के टारगेट इंट्राडे में आ सकते हैं, जो कि मार्केट का ऑलमोस्ट दो सौ पॉइंट के आसपास का करेक्शन हो जाएगा, जहाँ पे एक वैल्यू बाइंग हो सकती है, मगर वो एक अच्छा सिनेरियो होगा। जो कि आज मार्केट शायद गैप डाउन भी खुला, गैप डाउन खुला था और मार्केट ने क्लियरली अठारह तीन सौ पैंसठ का लो लगाया, अठारह तीन सौ पचास का अपना सपोर्ट था। तो पहली कैंडल में तो अगर किसी कोई फाइव फाइव मिनट कैंडल बाई करता हुआ तो उसको अच्छी ट्रेड मिली होगी। फिफ्टीन मिनट्स कैंडल पे थोड़ा सा मार्केट चॉपी हो गया क्योंकि एक ही कैंडल इतनी बड़ी बन गई थी। एंड देन उसके बाद मार्केट थोड़ा सा इस तरीके से रेंज में आ गया एंड देन डाउन साइड आ गया, क्योंकि रेजिस्टेंस था यहाँ पे, तो इस तरीके से अपना रेजिस्टेंस की कल ही बात की थी। अभी अपन देखते हैं कुछ Stocks. कल भी अपन ने काफ़ी सारे Stocks की बात की थी जिसमें से काफ़ी सारे बहुत अच्छा चले हैं आज। और तो पहला स्टॉक होगा अपना टाटा कंज्यूमर, जिसको मैंने एक दो दिन पहले डिस्कस किया था कि सेवन नाइन फाइव के ऊपर की एक भी क्लोजिंग मिलती है तो ये अच्छा हो जाएगा थोड़ा सा पोजिशनल बेसिस पे। लेकिन कल इंट्राडे के लिए अगर इसको प्लान करेंगे तो एट जीरो सिक्स के ऊपर प्लान करेंगे और एट जीरो सिक्स के ऊपर इसका पहला टारगेट बनेगा eight one five and then eventually eight two zero तक ये इंट्राडे में ट्रैवल कर सकता है। तो ये स्टॉक एक ठीक अभी प्लेस हो गया है बाइंग के लिए, तो ये स्टॉक एक फोकस में रहना चाहिए अपने। और दूसरा स्टॉक रहेगा अपना कोटक बैंक। कोटक बैंक में क्या कर सकते हैं, वन नाइन टू फाइव के नीचे, एक सेकंड, वन नाइन इस तरीके इसमें एक ट्रेंड लाइन जा रही है तो इसके नीचे इसने क्लोजिंग दी है तो वन नाइन टू फाइव के नीचे इसको सेल करेंगे अपन और सेवन टू एट रुपीज़ का एसएल डालेंगे, सेवन टू एट रुपीज़ का एसएल डालेंगे एंड वन रेशियो टू के लिए इसका वेट करेंगे। ओके, तो ये स्टॉक भी थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर दिखा रहा है, तो ये स्टॉक भी अपने रडार पे होना चाहिए। दूसरा स्टॉक है बीवीएल। मैंने इसको थोड़ा सा पोजिशनल बेसिस से बात किया था, लेकिन पोजिशनल बेसिस के लिए ग्यारह सौ अस्सी के ऊपर क्लोजिंग नीडेड थी, जिसको आज अपन कह सकते हैं इसकी ग्यारह सौ अस्सी के ऊपर क्लोजिंग मिल गई है। तो इसके पोजिशनली एक स्विंग ट्रेड भी एक्टिव होती है इसमें यहाँ से, लेकिन अभी कल इंटरडे के लिए अगर बात करें इसमें तो अगर ये ग्यारह सौ पचासी के ऊपर निकलता है तो इंटरडे में अगर वन वन एट फाइव के ऊपर, वन वन एट फाइव के ऊपर अगर निकलता है तो पहला टारगेट बनेगा बारह सौ एंड then बारह सौ बीस। ये दो टारगेट इसमें इंटरडे में आ सकते हैं, बारह सौ से लेकर बारह सौ बीस तक, ग्यारह सौ पचासी के ऊपर अगर ये निकलता है तो ओके। सो ये एक स्टॉक भी अपने रडार पर होना चाहिए जिसमें बाइंग का प्रेशर दिख रहा है। सो नेक्स्ट स्टॉक अपना रहेगा वो अपना बजाज फिनसर्व। मैं ये तो नहीं कहूँगा बजाज फिनसर्व सब कुछ सही चल रहा है, बिकॉज मैंने इसको काफ़ी सेल करवाया अपने डेली एनालिसिस में, काफ़ी दिया मैंने इसको। और यहाँ पे क्या है, तीन बार ये इसका एक मेजर सपोर्ट है ये। अगर तो ये बिकॉज अभी देखो अगर जब भी यहाँ से क्या है यहाँ पे आया, लेकिन अभी क्या हो रहा है इसमें थोड़ा सा हॉल्ट ले रहा है, यहाँ पे थोड़ा सा बेस क्रिएट कर रहा है, तो इसमें एक ट्राई किया जा सकता है, ऐसा होगा तो देखी जाएगी। लेकिन अगर यहाँ से मिलता है तो एक अच्छा अच्छे से इसमें काम हो सकता है, बिकॉज अगर वन सिक्स देखो टारगेट मतलब मैं लेवल दे रहा हूँ उसी के हिसाब से चलना है अपन को, तो one six five nine to one six six zero के ऊपर ही सोलह सौ साठ से लेकर सोलह सौ उनसठ या साठ के ऊपर ही अपन को इसमें एक अटैम्प्ट करना है, जिसमें पहला टारगेट बनेगा अपना सोलह सौ अस्सी एंड देन इवेंचुअली सत्रह सौ तक ये जा सकता है, और वहाँ तक भी उसके ऊपर ही निकलता है तो फिर ये आने वाले समय में साढ़े सत्रह सौ तक भी आ सकता है। तो ये एक स्टॉक हो सकता है जिसको अपन थोड़ा सा ट्रैक कर सकते हैं अगर ये सोलह सौ साठ के ऊपर थोड़ी देर सस्टेन करता है तो। एक अटैम्प्ट देखो मार्केट में एक अटैम्प्ट ही होता है, जैसे कल एच डी एफ सी में कुछ निगेटिव नहीं लग रहा था, लेकिन जब मैंने उसको दिया तो आज मार्केट नीचे आया तो वो उसने लीड किया। तो इसी तरीके से होता है, जैसे कल मार्केट में कोई निगेटिविटी नहीं लग रही थी और सुबह देखो गैप डाउन खुल गया, तो ये क्या है एक थोड़ा सा प्रीएम्प्टिव होता है कि मार्केट का स्ट्रक्चर देखो, स्टॉक का स्ट्रक्चर देखो किस तरीके से बिहेव कर रहा है। तो इस तरीके से बजाज फिनसर्व लग रहा है, हो सकता है वन सिक्स सिक्स जीरो के ऊपर निकले सस्टेन करे तो उसमें एक बाइंग का प्रेशर दिखे, बिकॉज कभी ना कभी तो रिवर्स होगा, तो अपन को एक अटैम्प्ट करेंगे यहाँ से, अगर मिलता है तो ठीक है, नहीं तो जाने देंगे। ओके, और लेवल क्रॉस नहीं होंगे तो वैसे भी जाने देंगे। ओके, नेक्स्ट स्टॉक रहेगा अपना अडानी पोर्ट। सो अडानी पोर्ट मैंने काफ़ी बार सेलिंग के लिए दिया है और एक दो बार इसमें एसएल भी हिट हुए हैं। सो अभी क्या है देखो ये रेजिस्टेंस पे क्या रेजिस्ट ले रहा है, मतलब इसका रेजिस्टेंस है तो वहाँ पे ये रेजिस्टेंस ले रहा है। तो कल क्या करेंगे, अगर ये फ्लैट खुल के एट सेवन फाइव के नीचे आता है, एट सेवन फाइव से एट सेवन फोर के नीचे आता है, तो पहला टारगेट बनेगा इसका eight six five, eight six five and eventually eight six zero तक भी इंटरडे में ट्रैवल कर सकता है। ओके, तो ये स्टॉक भी अपने थोड़ा नज़र में रहना चाहिए। ना नेक्स्ट स्टॉक अपना जो लास्ट स्टॉक भी होगा वो अपना होगा हिंडालको। तो हिंडालको में क्या है, हिंडालको में थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर दिख रहा है अभी अभी के सिनेरियो में। तो अगर हिंडालको हिंडाल्को अगर फोर थ्री जीरो से लेके फोर टू नाइन के नीचे निकलता है तो ये चार सौ बीस से लेके चार सौ पंद्रह तक आ सकता है। चार सौ बीस से लेके चार सौ पंद्रह तक इंट्राडे में ट्रैवल कर सकता है। इसमें थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर दिख रहा है बिकॉज इस तरीके से इसमें एक पैटर्न बनना है। अगर ये नीचे आता है तो ये चार सौ पंद्रह तक आ सकता है और इवेंचुअली यहाँ तक भी आ सकता है, मतलब चार सौ तक भी आ सकता है, लेकिन वो इंट्राडे में नहीं, इसमें एक दो दिन एक दो दिन भी लग सकते हैं। तो इस स्टॉक को थोड़ा ट्रैक करेंगे अपनी, थोड़ा सा इसमें सेलिंग का प्रेशर बढ़ना है। तो दैट्स इट फॉर टुडे. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी यू.